आज हम बात करने जा रहे हैं गाइज कि आपका आपको मैंने सदिश और अदिश के बारे में पिछले चैप्टर में पढ़ाया था, अदिश राशि के बारे में कि क्या होती है। अब इन इनके आगे जो टॉपिक है कि वेग, विस्थापन, विस्थापन, चाल, दूरी, कुछ इनकी बात करते हैं कि क्या होता है, इनकी परिभाषा क्या होती है, इसका मात्रक क्या होता है। पहले बात करते हैं हम दूरी की। दूरी यानी किसी भी किसी भी कण या किसी भी वस्तु के द्वारा समय अंतराल में तय की गई दूरी, यानी इस समय अंतराल में, मान लो यह समय अंतराल टी है, इसमें तय की गई लंबाई ही दूरी कहलाती है, लंबाई ही दूरी कहलाई है। तो लंबाई का मात्रा आपको एसआई पद्धति में क्या बताया था मैंने, मीटर। तो दूरी को किस में नापना है आपको, मीटर में, क्योंकि एसआई मात्रक को मूल मात्रक कहते हैं और भौतिक विज्ञान में सात मूल मात्रक होते हैं, तो वो सात मूल मात्रक ही हमें काम में लेने हैं। तो दूरी, दूरी, दूरी क्या होगी कि किसी वस्तु या कण के द्वारा, किसी वस्तु या कण के द्वारा समय अंतराल में तय की गई दूरी, इस समय अंतराल में तय की गई दूरी क्या हो गई, लंबाई, यानी तय की गई दूरी ही लंबाई ही दूरी कहलाती है। दूरी का मात्रक मीटर हो गया, जिसे एम से व्यक्त करेंगे, एम से व्यक्त करेंगे। बात करें विस्थापन की, विस्थापन की दूरी होगी। अब बात करें विस्थापन की, विस्थापन क्या है कि ए बी सी, यानी दो निश्चित बिंदु के बीच की सीधी दूरी, न कि ऐसे ऐसे ऐसे, सीधी दूरी, सीधी दूरी दिशा में, है ना। तो दूरी क्या हो, दूरी विस्थापन क्या होगा, विस्थापन दिशा और परिणाम का ज्ञान होता है, यह सदिश राशि हो गई, सदिश राशि हो गई।
जबकि यह क्या अदिश राशि हो गई, अदिश राशि हो गई। विस्थापन, अब सीधी दूरी, दूरी का मात्रक क्या बताया था आपने, मीटर, तो विस्थापन को भी मीटर में नापेंगे, विस्थापन को भी मीटर में, यानी दो का, दो निश्चित बिंदुओं के बीच की सीधी लंबवत दूरी, लंबवत दूरी विस्थापन कहलाते हैं। क्या? विस्थापन कहलाते हैं। अब बात करेंगे दूरी और विस्थापन में क्या अंतर है, दूरी और विस्थापन में क्या अंतर है। दूरी विस्थापन अंतर, यानी इनमें अंतर क्या है। दूरी समय के साथ बढ़ती है, दूरी समय के साथ, समय के साथ साथ बढ़ती है। याद करने का तरीका यही है कि आप मोटरसाइकिल ऐसे घुमाओ, ऐसे घुमाओ, ऐसे घुमाओ, ऐसे घुमाओ, ये दूरी जितनी, जितनी लंबाई में आपने दूरी तय की वो मीटर आपको बता देगा भाई इतनी किलोमीटर आपकी गाड़ी चली। तो दूरी क्या होगी, दूरी समय के साथ बढ़ती है। जबकि आप यही मान लो बिंदु ए और बी अंतिम बिंदु, यानी दो बिंदुओं के बीच की लंबवत सीधी दूरी ये हो गई, तो ये विस्थापन हो गया, यानी लंबवत दूरी लंबाई क्या होगी, विस्थापन, विस्थापन, विस्थापन। अब विस्थापन यानी विस्थापन में क्या हो गया कि विस्थापन समय के साथ बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है और शून्य भी हो सकता है। विस्थापन, विस्थापन समय के साथ, समय के साथ साथ बढ़ भी सकता है तथा घट भी सकता है या शून्य भी हो सकता है, यानी कुछ भी हो सकता है। विस्थापन को हम, हम ये नहीं कह सकते ये घटेगा बढ़ेगा, वो तो दो बिंदु के बीच की लंबवत दूरी पर निर्भर करेगा। अब बात करेंगे इनके मात्रकों की समानता होगी, यानी दोनों के मात्रक क्या होते हैं, मीटर होते हैं, विस्थापन और दूरी का मात्रक, यह दोनों में समानता है, समानता। अब बात करेंगे कि दूरी, दूरी, दूरी कभी शून्य नहीं हो सकती, समय, समय बढ़ेगा तो दूरी कभी शून्य नहीं हो सकती, क्योंकि दू-, दूरी, दूरी का मान कभी शून्य नहीं होगा। अगर समय बढ़ रहा तो दूरी भी बढ़ेगी। बात करें विस्थापन का मान शून्य हो सकता है, विस्थापन का मान शून्य हो सकता है। तो दोस्तों ये थी दूरी और विस्थापन में कुछ अंतर।
अब बात करेंगे वेग की। वेग की, वेग क्या होता है? वेग होता है विस्थापन में परिवर्तन की दर। विस्थापन में परिवर्तन, परिवर्तन की दर क्या होता है? वेग। विस्थापन में परिवर्तन की दर को वेग कहते हैं। वेग इक्वल टू दूरी बटा समय, समय यानी दर किसे कहते हैं? यानी दर, यह दर हो गई, इसे बोलते हैं दर, वन अपॉइंट समय, समय यानी किसमें, ये विस्थापन ही तो है, दूरी, विस्थापन, विस्थापन यानी विस्थापन में परिवर्तन की दर को वेग कहते हैं। अब, अब मात्रक याद करेंगे हम इसका, विस्थापन का मात्रक मीटर, समय को सेकंड में नापते हैं तो वेग का मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर सेकंड, यह हो गया। अब बात करेंगे इसके आगे, वेग के बाद में आता त्वरण। त्वरण, त्वरण, त्वरण क्या आता है? यानी वेग को v से दर्शाया जाता है, v से। अगर वेग में परिवर्तन करेंगे d v upon d t तो त्वरण बन जाएगा। त्वरण को एस, ए से व्यक्त किया जाता है। तो परिभाषा क्या होगी? वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। बात करेंगे इसके मात्रक की, मात्रक मीटर प्रति सेकंड सेकंड और इसका मीटर हो गया, तो त्वरण का मात्रक क्या होगा? मीटर सेकंड स्क्वायर, यह त्वरण का मात्रक हो गया। अब बात करेंगे त्वरण के बाद में संवेग की, संवेग की। अब संवेग क्या होता है? संवेग होता है कि द्रव्यमान, संवेग को पी से व्यक्त किया जाता है। जो संवेग एक सदिश राशि है, क्या है? पहले तो एक सदिश राशि है संवेग, फिर अब संवेग, संवेग का फॉर्मूला आता है संवेग इक्वल टू द्रव्यमान को, द्रव्यमान को वो वेग से गुणा कर दो, यानी किसी वस्तु का द्रव्यमान तथा उसका, उसका वेग का गुणनफल संवेग होता है। द्रव्यमान को हम एम से व्यक्त करते हैं और वी इसे वी से व्यक्त करते हैं, तो पी बराबर, पी बराबर एम वी हो जाएगा। बात करेंगे इस संवेग के वो फॉर्मूला के यानी मात्रक की। संवेग का मात्रक क्या होगा? आपको फॉर्मूला ध्यान में रखना, द्रव्यमान का केजी, दूर इसका वेग का मीटर, मीटर प्रति से, प्रति सेकंड, ये हो गया इसका मात्रक हो गया, ये एक सदिश राशि है। अब बात करेंगे आगे, चाल की। चाल क्या होती है? चाल दूरी बटा समय, यही तो होती है चाल। तो चाल चा, दूरी का मात्र मीटर, इसका मात्र सेकंड, यानी एकांक समय में तय की गई दूरी, यानी प्रति सेकंड किसी कण के द्वारा तय की गई दूरी या को चाल कहते हैं। चाल को स्पीड, स्पीड कहते हैं। तो इसका मात्रा को मीटर प्रति सेकंड, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर इस मीटर हो जाएगा। बात करेंगे आप प्रक्षेप गति, प्रक्षेप गति की, कि प्रक्षेप गति क्यों होती है? प्रक्षेप गति होती है कि जब कोई कण, जब कोई कण, ये वाई अक्ष हो गया और ये एक्स अक्ष हो गया, एक्स अक्ष, इस, इस, इसका डायग्राम ऐसे बनेगा। ये, ये अधिकतम बिंदु है, अधिकतम, अधिकतम बिंदु, यानी प्रक्षेप में जो पथ होता है ना उसे प्रक्षेप, प्रक्षेप पथ या मार्ग कह देते हैं, प्रक्षेप मार्ग या पथ कह देते हैं। या पथ किस आकार का, यानी प्रक्षेप गति का जो पथ होता है वो कौन किस आकार का होता है, वो परवलयाकार होता है, परवलयाकार। बात करेंगे इसके ये टू डायमेंशन यानी द्विविमीय, टू डी यानी द्विविमीय, द्विविमीय में गति करता है कण इसमें, यानी द्विविमीय का मतलब एक, एक समतलीय, समतलीय आकार में, यानी एक समतल लिए गति है। बात करेंगे कि अगर कोई कण, अगर कोई कण अधिकतम दूरी पर जाए, यानी किस प्रक्षेप से किसी कण या पत्थर को फेंका जाए कि वह अधिकतम दूरी तय करे, यानी वह कोण हो जाएगा थीटा बराबर 45 डिग्री, जो कि इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट पॉइंट है। एक तो यह ध्यान में रखना आपको, इसका पथ ध्यान में रखना, द्विविमीय, द्विविमीय गति होती है, परवलयाकार होता है, प्रक्षेप पथ या मार्ग कहते हैं। और किसी आपको ये एग्जांपल ऐसा पूछेंगे कि कोई, कोई आम का पेड़ है, उस, उस आम के पेड़ पर आम तोड़ने के लिए किस, किस, किस कोण पे पत्थर मारा जाए कि ताकि आम टूट जाए, यानी वहाँ पर 45 डिग्री पे मारेंगे, ऐसे सीधा जाके लगे, ऐसे आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। बात करेंगे प्रक्षेप गति के एग्जाम्पलों की, यानी कि इनके एग्जाम्पल भी इम्पोर्टेंट, सबसे ज़्यादा एग्जाम्पल ही पूछता है एग्जाम में।
यानी हवाई जहाज है ना, हवाई जहाज, हवाई जहाज, जहाज से गिराया गया, गिराया गया बम, यानी हवाई जहाज से जो ऊपर से ये मान लो ये हवाई जहाज उड़ रही है तो यहाँ से जो बम गिराते ना, बम बम बम, उसका पथ क्या होगा, ऐसे ऐसे होगा ना, ऐसे, आपको यही तो पता था ऐसे। तो ये क्या होगा, परवलयकार, परवलयकार। तो आपको बताया कि प्रक्षेप गति का पथ का आकार कौन सा, परवलयकार, ये भी परवलयकार है, तो इसका एग्जाम्पल एक तो ये सेट हो जाता है। दूसरा, दूसरा कोई तोप है, तोप, ये तोप मान लो, ये तोप ऐसे, ऐसी तो बनी होती है तोप, इसमें कोई गोला फेंका जाएगा तो वो भी तो ऐसे ही जाएगा ना, ऐसा तो जाता है। तो किसी, किसी तोप, तोप के द्वारा दागा गया, दागा गया गोला है, छोड़ा गया गोला, किसी तोप के द्वारा छोड़ा गया गोला क्या होता है, प्रक्षेप गति का उदाहरण है। ऐसे, ऐसे आपको उदाहरण भी पूछ सकते हैं। अब बात करेंगे कि प्रक्षेप गति में जब आपको यह बताया था कि यहाँ से यहाँ अधिकतम यहाँ वेग तथा त्वरण, त्वरण अगर अधिकतम वेग और त्वरण हो जाते हैं तो उनके बीच का कोण, या बीच का कोण कितना होता है, 90 डिग्री। आपको पूछेगा जब प्रक्षेप गति में वेग और त्वरण अधिकतम होते हैं उन, तो उनके बीच का कोण कितना होता है, 90 डिग्री। दूसरी बात यह है कि किसी पर, किसी प्रक्षेप कोण, किसी प्रक्षेप, प्रक्षेप कोण, कोण थीटा एवं, एवं नब्बे माइनस थीटा, नब्बे माइनस थीटा का क्षैतिज प्रक्षेप, क्षैतिज, क्षैतिज, क्षैतिज समतल में, समतल में समान होते हैं, समान, समान होते हैं। यानी जब किसी प्रक्षेप कोण को थीटा और या नब्बे माइनस, नब्बे माइनस एवं नब्बे माइनस थीटा पर प्रक्षेपित करें तो ये कोण समान होंगे। क्वेश्चन ये बना किसी, किसी प्रक्षेप कोण को, यानी यहाँ थीटा का मान देगा 60 डिग्री तथा 30 डिग्री पर क्षैतिज से प्रक्षेपित किया जाता तो फिर ऐसे ऑप्शन है समान होता है, असमान होता है, परिवर्तित होता है, या इनमें से कोई नहीं। तो आपको ये लाइन समझ के याद करनी है, यानी समान होते हैं क्षैतिज प्रक्षेप। ठीक है गाइज, बात करेंगे आगे कि इसे संबंधित यानी गति के स-, गति के नियमों की, कि गति के नियम किन, कि, किन, किसने दिया, कि, कैसे हुआ, क्या हुआ। यानी न्यूटन ने सोलह सौ सत्तासी में ना न्यूटन नामक वैज्ञानिक ने सोलह सौ सत्तासी में अपनी पुस्तक अपनी पुस्तक प्रिपेंस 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 पुस्तक में पुस्तक में बताया गति गति के नियम नियम सर्वप्रथम सर्वप्रथम इनके बारे में बताया कि अठारह सौ सत्तासी में न्यूटन नामक वैज्ञानिक न्यूटन ने न्यूटन ने अब न्यूटन किसका मतलब बल का बल का। तो न्यूटन क्या है भाई, ये फोर्स कैसे लगा, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, इसके बारे में। तो न्यूटन ने तीन नियम दिए। न्यूटन ने प्रथम नियम, द्वितीय नियम, तृतीय नियम तृतीय नियम। याद करने का तरीका यही है सीधा कि कि प्रकृति में अगर कोई व्यक्ति काम ना करे तो वह जहाँ था जहाँ है वही रहेगा। यानी पहला नियम क्या है, जड़त्व का नियम, जड़त्व का नियम नियम जड़त्व का नियम, या इसे गैलीलियो का नियम भी कहते हैं। यानी गति का पहला नियम को क्या कहते हैं, जड़त्व का नियम या गैलीलियो का नियम। यानी न्यूटन ने यह कहा कि अगर कोई वस्तु स्थिर है तो वह स्थिर ही रहना चाहिए। अगर वह जब तक उस उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए तो वह स्थिर ही रहेगी, और अगर कोई वस्तु गतिशील है तो वह गतिशील रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए उसके विपरीत। यानी हमें सीधा सीधा यह यह मालूम होता है कि यह पहला नियम क्या है, बल की परिभाषा परिभाषित करता है। यह बोल रहा है कि बल की परिभाषा के बारे में। फिर यानी बल, बात होगी बल, यानी बल बल की तो बल बराबर क्या होता है, द्वितीय नियम होता है एफ बराबर एम ए, यानी फादर बोलेगा अपने फादर इक्वल टू माँ। या इस इसके बारे में क्या होता है कि यदि किसी वस्तु के के वेग यदि किसी वे, किसी वस्तु के यानी कोई वस्तु है उसके उसके किसमें वेग में परिवर्तन द्रव्यमान के गुणनफल उस वस्तु पर लगाया गया बाह्य बल के बराबर होता है, तो बाह्य बल के बराबर बराबर होता है। यानी ये F equal to F equal to M A हो जाएगा, जो कि एग्जाम में बहुत बार इम्पोर्टेंट है, बहुत बार पूछते हैं। बात करेंगे तृतीय नियम की। तृतीय नियम में यह बताया कि न्यूटन ने कि कोई वस्तु है, यानी हम चल रहे हैं तो जितना बल हम ज़मीन पे लगा रहे हैं घर्षण बल, उतना ही उसके विपरीत, यानी क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, यानी हम जितने, कहने का मतलब क्रिया प्रतिक्रिया का नियम आम भाषा में समझे, समझे तो जो, जो जितनी मेहनत करेगा उ, उ, उसको उतना ही फल मिलेगा, यानी जो जितना अभ्यास करेगा वो उतना ही आगे बढ़ेगा। इस, इसलिए न्यूटन ने कहा कि भाई ये क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है। क्रिया प्रतिक्रिया का सबसे मोस्ट एग्जाम्पल यह है कि रॉकेट, रॉकेट इसी सिद्धांत पे कार्य करती है, इसी सिद्धांत पर कार्य करती है। अब बात करेंगे कि इनके एग्जाम्पलों की। कुछ एग्जाम्पल गति के प-, के पहले नियम में कौन सा कहाँ लगेगा, तो ये हम जानने की कोशिश करें कि मान लो गति का प-, पहल-, पहला नियम है, पहला नियम, पहला नियम, फर्स्ट लॉ, यानी आप चल, आप किसी बस में बैठे हो और अचानक अगर बस चल गई तो हम पीछे की ओर जाएंगे, क्योंकि इसमें बताता है कि जो वस्तु स्थिर है वह स्थिर रहना चाहिए अपने, अपनी साम्यावस्था में। अगर वो गतिशील है तो वो गतिशील रहना है। अगर कोई मोटरसाइकिल है, आपने ब्रेक लगाया अचानक, तो जो मोटरसाइकिल वाला मोटर चल, चलाने वाला आ, थोड़ा सा आगे झुकता है। दूस-, दूसरा एग्जाम्पल यानी हाँ, ए, एस, आप कोई ट्रेन में बैठे हैं, रेलगाड़ी में, रेलगाड़ी में, रेलगाड़ी या बस में, अगर अचानक आपको ब्रेक लगा दिए उसने तो हम आ, आ, आगे की ओर, आगे की ओर झुकते हैं। अगर शीशे में हो तो बाहर की ओर निकल जाएंगे। ऐसे क्या है गाइस, हमें वैसे तो एग्जाम्पल इसके बहुत होते हैं, बस हमें एक बेसिक आना चाहिए गति के समीकरण के बारे में और हो जाते हैं। आ, thank you. अगर वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करें अगला वीडियो पाने के लिए। Thank you.